Corona virus के चलते पूरे देश में लॉकडाउन है और इस वजह से फिल्म इंडस्ट्री को काफ़ी नुकसान हुआ है। कई फिल्मों की लॉन्च तारीख आगे बढ़ा दी गई है तो कई फिल्में थिएटर्स की बजाय ओटीटी प्लेटफॉर्म पर रिलीज की जा रही हैं। हाल ही में इरफान खान की फिल्म अंग्रेजी मीडियम का वर्ल्ड प्रीमियर डिज्नी और हॉटस्टार पर किया गया था। ऐसे में ऑनलाइन प्लेटफॉर्म ही फिल्मों के लिए अच्छा प्लेटफॉर्म बनकर उभर कर सामने आ रही हैं। इसी तरह बॉलीवुड के खिलाड़ी Akshay Kumar की आगामी हॉरर कॉमेडी Laxmmi Bomb भी 22 मई को सिनेमाघरों में रिलीज होने वाली है। लेकिन अब लगता है कि मेकर्स इस फिल्म को डिज्नी और हॉटस्टार पर रिलीज करने की योजना बना रहे हैं। Akshay Kumar लॉकडाउन के बीच बड़ा कदम उठा सकते हैं और अपनी फिल्म को थिएटर में रिलीज करने की बजाय ओटीटी प्लेटफॉर्म पर रिलीज कर सकते हैं। फिलहाल Laxmmi Bomb के पोस्ट प्रोडक्शन पर काम चल रहा है, जिसमें एडिटिंग, बैकग्राउंड म्यूजिक, मिक्सिंग आदि शामिल है। संभावना है कि इस काम में थोड़ा वक्त लगे, क्योंकि देश भर में लगे लॉकडाउन के बाद से ही सभी लोग वर्क फ्रॉम होम कर रहे हैं। हालांकि इसमें काम में ज़्यादा वक्त लग रहा है। बताया जा रहा है कि फिल्म जून तक तैयार हो सकती है। फिल्म की असल रिलीज तारीख 22 मई थी, लेकिन अब डिज्नी और हॉटस्टार की शहरी इलाकों में पहुंच को बेहद आसान है। इसके लिए विपरीत छोटे शहरों को इस तक कैसे पहुंचाया जाए, ये भी अक्षय के लिए चिंता का विषय है। आपको बता दें कि भारतीय फिल्म इंडस्ट्री पहली ऐसी इंडस्ट्री नहीं है जिन्होंने थिएटर्स की जगह ऑनलाइन रिलीज को प्राथमिकता दी हो। हॉलीवुड पहले ही ऐसा कर चुका है। ड्रीम वर्क्स की animated film Trolls World Tour को अप्रैल में ऑनलाइन माध्यम से रिलीज किया गया था। हालांकि ये फिल्म भारत में उपलब्ध नहीं है। इसके अलावा वार्नर ब्रोज की एनिमेटेड फैमिली मूवी स्कूब को भी मई में ऑनलाइन माध्यम से रिलीज किया जाएगा। Akshay Kumar की हॉरर कॉमेडी तैयार होकर ऑनलाइन तरीके से कब तक जनता के सामने आएगी, यह भी तय नहीं है। अभी फिल्म रिलीज पर मेकर्स की ओर से आधिकारिक जानकारी आना बाकी है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.